तो आज स्टार्ट करते हैं हम अपने चैप्टर planning in sports से। So let us start the chapter planning in sports. तो बेसिकली स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। Planning क्या होती है गाइस? Planning सिंपली एक प्रोसेस होता है। डेफिनेशन पढ़ते हैं पहले, फिर आपको समझाऊंगी। Planning एक प्रोसेस है जिसमें जो है हम लोग सोचते हैं, स्ट्रैटेजीज फॉर्म करते हैं। किस चीज़ के लिए करते हैं? अपने गोल को अचीव करने के लिए। तो सिंपली अगर आपको कोई भी आपका गोल है, कोई भी आपका टास्क है, उससे पहले जो आप सोच रहे हो, जो आप स्ट्रैटेजी फॉर्म कर रहे हो, उसको Planning कहते हैं। सिंपल एक एग्जाम्पल देती हूँ। आपका बर्थडे आने वाला है एंड तुमने सोचा कि तुम एक पार्टी ऑर्गेनाइज करने वाले हो, तो उससे पहले ना तुम एक वीक पहले से, दो वीक पहले से सोचोगे, अच्छा मैं इस इस फ्रेंड को बुलाऊंगा, इस वाली जगह पे पार्टी करूंगा और जो है इनको नहीं बुलाऊंगा, और सारे फ्रेंड से पूछोगे तुम किस टाइम पे फ्री हो, फिर जो है जगह बुक करोगे, उसके बाद जो है इक्विपमेंट्स डिसाइड करोगे कि मतलब तुम रिटर्न गिफ्ट में क्या देने वाले हो, खाने में क्या रखने वाले हो, किसको इनवाइट करोगे, रिटर्न गिफ्ट क्या दोगे, और जो है कार्ड कैसा जो है अगर आप किसी फ्रेंड का व्हाट्सएप कर रहे हो तो कार्ड कैसे बनाओगे, एवरीथिंग। ये जो सब टास्क आप करोगे ना, सोचने से लेकर स्ट्रैटेजी फॉर्म करने से लेकर किसी भी टास्क के लिए, उसको क्या कहते हैं हम? Planning. ऐसे ही जब आपके बोर्ड एग्जाम आने वाले थे उससे पहले आपने क्या करा, आपने एक टाइम टेबल डिसाइड करा, आपने अपने सारे चैप्टर्स एक जगह पे मेंशन करे, फिर आपने ये सोचा कि एक हफ्ते में पहले इन दोनों चैप्टर्स को कंप्लीट करूंगा, फिर ये करूंगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। एग्जाम आने वाले थे तो पहले जाके बॉल पेन्स लेकर आए, एडमिट कार्ड को जो है फोटोकॉपी कराया, लैमिनेट कराया। तो किसी भी टास्क को स्टार्ट करने से पहले, अचीव करने के लिए, उससे पहले जो कुछ भी थिंकिंग एंड जो स्ट्रैटेजीज हम फॉर्म करते हैं उसे क्या कहते हैं हम? Planning. ठीक है, तो आप खुद से भी जो है Planning बहुत ईजिली समझ सकते हो। क्या है planning? Is the process of thinking. जैसे बर्थडे पार्टी प्लान करनी थी उससे पहले सब कुछ सोच लिया, इससे बुलाऊंगा, इसे नहीं बुलाऊंगा, वहां करनी है, ये वो एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सारा थिंकिंग में आ गया हमारा। Then about forming strategies to achieve the desired goal smoothly and efficiently. हमारा जो गोल है ना उसे अच्छे से अचीव करने के लिए जो हम स्ट्रैटेजीज फॉर्म करते हैं, जैसे हमारे को ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम आने वाले थे तो उससे पहले हमने जो है लास्ट फिफ्टीन डेज स्ट्रैटेजी बनाई, तो जिससे कि जो लास्ट फिफ्टीन डेज है हम अच्छे से यूटिलाइज कर पाए, सिलेबस कंप्लीट कर पाए। तो अपने गोल को अचीव करने के लिए जो हम पहले थिंकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं, जो स्ट्रैटेजीज फॉर्म करते हैं, उसको हम इंक्लूड करते हैं Planning में। ठीक है, Planning की बहुत सारी डेफिनेशन होती है, जैसे एक और भी है, planning is intellectual process of thinking in advance. कहा ना मैंने, बर्थडे पार्टी है, पहले से एडवांस में आपने सब कुछ सोच लिया था। ठीक है, and about setting goals, developing strategies which are required to attain the goal efficiently. आपका जो गोल है उसे अचीव करने से पहले जो आप सोचते हो, जो स्ट्रैटेजीज फॉर्म करते हो, वो आती है Planning में। ठीक है, Planning एंड Planning जो होता है स्पोर्ट्स में फोरमोस्ट स्टेप होता है हमारा।
तो ये हो गया
ठीक है, किसी भी चीज को ऑर्गेनाइज कराने से पहले, स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं? Planning करते हैं। Now let us discuss the objectives of planning. ठीक है, तो some I have written here, let us see. तो सबसे पहली चीज तो है Planning हमारे को हेल्प करता है हमारे एम को अचीव करने में, जो हमारा टारगेट है, हमारा गोल है, उसको अचीव करने में हमारे को Planning बहुत ज्यादा हेल्प करती है। Next, to make the best use of available resources. जो भी रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है उसका बेस्ट यूज करवाती है हमारे को Planning. जैसे कि आपने पहले ही सोच लिया है दैट एग्जाम से पहले आपने अपनी Planning करी, ठीक है, तो सबसे पहले आपने सोचा अच्छा मेरे पास फिफ्टीन डेज अवेलेबल है, इसमें मेरे पास फाइव सब्जेक्ट्स हैं, इसको मैं हाफ वीक में इतना करूंगा, हाफ वीक में इतना करूंगा। गिवन टाइम रिसोर्सेज में आप टाइम भी इंक्लूड कर लो, तो आपने अब टाइम को अपने मैनेज कर लिया, ठीक है। अलग अलग जो भी रिसोर्सेज हमारे पास होती है उसका बेस्ट यूज हमें करवाता है Planning. अगर आपने पहले से सोच ही नहीं रखा होगा आपको किस समय पे क्या करना है, तो क्या है हमारा जो गोल है वो अच्छे से अचीव नहीं होगा। बट अगर हमने पहले से सोच रखा है कि किस रिसोर्सेज को कैसे यूटिलाइज करना है, तो हमारा गोल एफिशिएंटली अचीव हो सकता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमारे को Planning क्या करवाती है, the best use of the resources करवाती है। जैसे आप बर्थडे पार्टी वाले उससे ही ले लो कि आपने डिसाइड कर लिया अच्छा मेरे पास इतने पैसे हैं और जो है मैं ऐसा वेन्यू डिसाइड करूंगा एंड इतने लोगों को मुझे इन्वाइट करना है, ऐसा मुझे जो है डिनर रखना है, खाना रखना है, तो ठीक है, तो जो रिसोर्सेज है आपकी उसको कैसे यूटिलाइज करना है ये भी हम Planning में ही सोच लेते हैं। Next, to provide proper coordination among committees, ठीक है, या फिर अमंग the members. तो देखो स्पोर्ट्स में क्या होता है, अलग अलग कमिटीज होती हैं किसी भी टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज कराने के लिए और वेरियस थिंग्स के लिए। तो कोऑर्डिनेशन बनाने के लिए कमिटीज़ के बीच में, सो that बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए Planning होती है कि सब कमिटीज़ को अपना अपना वर्क पता चल जाता है, हमने ये करना है, हमने ये करना है, हमने ये करना है, सो that बाद में एंड मोमेंट पे कोई भी जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो। नेक्स्ट क्या होती है, हेल्प इन रिड्यूसिंग मिस्टेक। जब आप पहले से प्लान होती हो ना, जैसे हमारे पास एक टाइम टेबल होता है, हम उसे फॉलो कर रहे हैं, हमारे पास एक स्ट्रैटेजी है, we know last fifteen days में हमें ऐसे पढ़ना है, तो हम जो है बिल्कुल भी प्रेशराइज नहीं होते, और प्रेशराइज नहीं होते तो नहीं हमसे मिस्टेक होती है और हमारे विनिंग चांसेस इंक्रीज होते हैं। कोई स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं, उन हमेशा उनका एक प्रॉपर प्लान चलता है, उनका अपना एक डाइट प्लान होता है, उनका अपना सुबह उठने का एंड पंचुअलिटी होती है उनके अंदर एक, सब कुछ वो प्रॉपरली डिसाइड करके रखते हैं, सो that जो है वो प्रेशराइज ना हो। प्रेशराइज अगर हम होते हैं तो मिस्टेक्स भी करते हैं और विनिंग चांसेस भी हमारे कम होते हैं। तो इसलिए Planning सबसे ज़्यादा हमें हेल्प करता है टू रिड्यूस मिस्टेक्स, ठीक है। नेक्स्ट चीज क्या आ गई हमारी फिफ्थ पे, help in enhancing sports performance. Sports performances जो है एनहांस करती है हमारी Planning, हमारा प्रेशर रिड्यूस करती है। मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिया, जैसे आपने एग्जाम से पहले ही जब बीस पच्चीस दिन पहले से प्लान कर लिया था ना, ऐसे करना ऐसे करना ऐसे करना है, तो आपको एंड मोमेंट पे प्रेशर फील नहीं हुआ। टू प्रमोट इनोवेटिव आइडिया, जब आप पहले से ही स्ट्रेस फ्री होते हो तो आप अलग अलग इनोवेटिव आइडियाज भी इंक्लूड कर सकते हो। Next, to have good control over the activities. जब हम डिसाइडेड रह के किसी भी काम को कर रहे होते हैं, प्लान्ड होकर हम काम को कर रहे होते हैं, तो सब एक्टिविटीज पे हमारा होल्ड होता है। नेक्स्ट, टू इंप्रूव एफिशिएंसी। तो जब आप किसी काम को स्ट्रैटेजी फॉलो करते हुए टाइम पे और पंचुअलिटी के साथ जो है सारे रिसोर्सेज को अच्छे से यूज करते हुए करोगे तो ऑब्वियसली वो टास्क जो है एफिशिएंटली होगा।
Guys,
तो Planning के ऑब्जेक्टिव्स में क्या हो गया है एक बार रिवाइज कर लेते हैं। It helps to achieve the goal, make best use of available resources, provide proper coordination, help in reducing mistake and enhance our sport performances, ठीक है।
the planning
And objective of planning को हमने रिवाइज करना है। Now let's see the various committees and their responsibilities. तो आप डिस्कस करते हैं लिस्ट ऑफ कमिटीज।
okay तो आप
तो आपको पता है कमिटीज होती है हमारे, कोई भी अगर स्पोर्ट्स इवेंट होता है, टूर्नामेंट हो, तो हर एक के लिए जो है कमिटीज होती है जो जो स्पोर्ट्स इवेंट जो है उसे ऑर्गेनाइज करती है। तो वेरियस कमिटीज हैं, उनका pre work, during work and post work जो है हमें प्रिपेयर uh, करना है अपने एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे मैंने कमेटीज़ लिखी है एंड उनका थोड़ा बहुत मैं आपको वर्क बताऊंगी, प्लस जो है डिटेल में प्री वर्क पोस्ट वर्क जो है थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पेस्ट कर दिया, सो that आप उसको रिवाइज कर सको, ठीक है। तो कौन कौन सी कमिटीज़ हैं हमारी? Some committees are written here like committee for publicity, transport committee, boarding and lodging committee, decoration and ceremony committee, refreshment and entertainment committee is there, reception committee is there, ground and equipment committee is there, announcement committee is there and committee for officials, ठीक है। These are some committees. तो पहले एक बार टास्क पढ़ लेते हैं सबका, थोड़ा बहुत जो है ब्रीफली मैं आपको बता देती हूँ टास्क ऑफ वेरियस कमिटीज, ठीक है। तो कमेटी फॉर पब्लिसिटी का टास्क क्या होता है? First of all to announce date, venues, events and provide information to various institution की uh, कब जो है अनाउंस करना सब कुछ रिलेटेड टू the tournament काम होता है हमारी पब्लिसिटी कमेटी का, ठीक है। Next come the transport community. आप समझ सकते हो नाम से ही ट्रांसपोर्टेशन का जो ड्यूटी है वो इनकी होगी। This committee responsible for providing the facilities regarding the transportation of various teams to the venue of sports events etcetera etcetera, ठीक है। बोर्डिंग लॉजिंग से लेकर स्पोर्ट्स इवेंट जहाँ पर हो रहा होता है वहां तक का ट्रांसपोर्टेशन प्लेयर्स का हो, ऑफिशियल्स का हो, सबका जो है ट्रांसपोर्टिंग कमेटी का टास्क होता है, ठीक है। Its main duty is to make necessary arrangement for the transportation, ठीक है। नेक्स्ट जो है गाइज, ये सब आपको याद रखने हैं केस बेस और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के mcqs के लिए, क्योंकि जितना आप लोगों ने चैप्टर को समझा होगा, जितना आपको इन सब का डिटेल में पता होगा, उतनी आपको हेल्प मिलेगी mcqs को सॉल्व करने में। क्योंकि mcqs की लैंग्वेज you know बहुत इनडायरेक्ट लैंग्वेजेस में हमें mcqs पूछे जा रहे हैं। हम लोग तो डायरेक्टली प्रिपेयर कर सकते हैं दैट इस कमेटी का काम क्या है, इस कमेटी का काम क्या है, हम इस तरीके से जो है अपना mcqs को प्रिपेयर करेंगे। बट एग्जाम में इनडायरेक्टली क्वेश्चन पुटअप करा जाएगा, तो वो इनडायरेक्ट क्वेश्चन को आप डिकोड कब कर पाओगे? जब आपने लैंग्वेज को समझ रखा होगा। तो इसलिए लैंग्वेज को समझो, जो कॉन्सेप्ट है उसको समझो, तब आप जो है mcqs को अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट आ गई हमारी boarding and lodging committee. Boarding lodging committee is responsible for making necessary arrangement for providing accommodation and serving meals to the sports person and official, ठीक है। अकोमोडेशन मतलब कहाँ रहेंगे वो होटल में, कौन से टीम्स, प्लेयर्स, स्टाफ सब लोग कहाँ रहेंगे, प्लस उनका रिफ्रेशमेंट, क्या जो उनकी मील्स होंगी और उनके पर्टिकुलरली प्लेयर्स के हिसाब से जो भी कुछ उनको रिक्वायर्ड होगा उसको जो है उसका सारा का सारा जो है टास्क किसका होता है हमारी बोर्डिंग एंड लॉजिंग कमेटी का, ठीक है। नेक्स्ट अब आते हैं अब हम डेकोरेशन एंड सेरेमनी कमेटी। समझ सकते हो आप, जैसे मैंने आपको बर्थडे पार्टी वाला एग्जांपल दिया था, तो हम जैसे डेकोरेशन करते हैं वैसी जो स्पोर्ट्स इवेंट होती है कितनी डेकोरेशन होती है यहाँ पे, कितना सब कुछ जो है देखना पड़ता होगा। तो decoration and ceremony committee is responsible for the decoration of the sports area of the stadium, stadium के एरियाज को डेकोरेट करना। It is also responsible to make arrangement for the opening ceremony की जो डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स होती है उसमें देखा आपने डेकोरेशन is also there और बहुत कुछ इवेंट्स होती है, तो उसके लिए ओपनिंग सेरेमनी हो गई, विक्ट्री सेरेमनी हो गई, क्लोजिंग सेरेमनी हो गई, गेम स्पोर्ट्स मीट एक्सेट्रा की जो कुछ भी जिम्मेदारी होती है डेकोरेशन से लेकर वो किसकी होती है, डेकोरेशन एंड सेरेमनी कमेटी की। This committee also make arrangement for trophies, medals and certificates. तो इसको याद रखना, ट्रॉफीज, मेडल्स एंड सर्टिफिकेट्स भी जो है ये डेकोरेशन एंड सेरेमनी कमेटी देखती है, ठीक है।
Now आ जाते हैं हम ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी, ठीक है। This committee is responsible for making the grounds और laying out the tracks and field, ठीक है। This committee also make necessary arrangement for equipment related to games, athletic meet, equipments भी देखते हैं ये। This committee is also responsible for providing equipment according to the specification. Equipments हो गए, ग्राउंड मेंटेन करना हो गया, ये सब किसका हो गया, नाम पढ़ के पता चल रहा है, ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी का, ठीक है। अब आते हैं अगली पे, रिफ्रेशमेंट एंड एंटरटेनमेंट कमेटी, ठीक है। तो इसका प्री वर्क क्या है, arrange food and entertainment. During work है supply refreshment to guest, official team members and organise entertainment programme during opening and closing ceremonies, ठीक है।
ठीक है,
रिसेप्शन कमेटी का क्या काम होता है, the member of this committee are responsible to welcome the chief guest at the opening and closing ceremonies, ठीक है। ये चीफ गेस्ट को welcome करते हैं। It is also duty of this committee to welcome the other guest and spectators, ठीक है। तो welcome करने का काम है हमारी रिसेप्शन कमेटी का। नेक्स्ट आते हैं हम कमेटी फॉर ऑफिशियल्स, ठीक है। तो इसका क्या काम होता है, it selects various officials such as referees, जजेस, रिकॉर्डर्स, क्लर्क्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा जो होते हैं उनको जो है track umpires, time keeper, lap scorers को जो है अपॉइंट करने का काम किसका है, कमेटी फॉर ऑफिशियल्स का, ठीक है। Now with this guys let's come to the next committee, वो क्या है, अनाउंसमेंट कमेटी। अब इसका काम क्या होता है, this committee is solely responsible for making various announcement during the sports meet और गेम्स। तो किसी भी टूर्नामेंट में, स्पोर्ट्स मीट में, किसी भी गेम में अनाउंसमेंट्स की जितनी भी जिम्मेदारी होती है वो अनाउंसमेंट कमेटी की होती है। This committee announces opening and closing of ceremony, opening and closing announce करेंगे, which and when event is going to take place, the name of officials who are conducting the event etcetera etcetera, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम, लास्ट आ गई है हमारी ये जो, अब this one, अब ये this is also very important committee, that is first aid committee. We guys know that sports event के दौरान, टूर्नामेंट के दौरान कभी भी कुछ भी हो सकता है, there might be any injury. तो उस समय पे जो है ट्रीटमेंट के लिए always there is a first aid committee, जिनका प्री वर्क होता है कि पहले से मेडिकल इक्विपमेंट, मेडिसिन, टूल जो है वो रेडी करके रखे। ड्यूरिंग वर्क उनका हो गया तो provide first aid and medical aid to the injured and sick player as fast as possible. And ये हो गई हमारी मेडिकल कमेटी, ठीक है। तो विद this guys मैंने आपको ब्रीफली समझा दिया इन सब कमेटीज़ के बारे में, प्लस मैंने आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पेस्ट कर दिया फॉर your revision. And जैसे मैंने आपको बताया है दैट आप चैप्टर्स को, कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझते हुए चलो, सो that आप हर एक जो है लैंग्वेज को डिकोड कर पाओ अपने mcqs की, क्योंकि इनडायरेक्टली आपको mcqs पुट करे जाएंगे।
हम अपने ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं, ओके। एंड mcqs जो है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगा। तो let's start the next topic. Next topic that is tournament. What is a tournament? A tournament is a series of matches और sports events played between teams और players to decide a winner, ठीक है। टीम्स या फिर प्लेयर्स के बीच में जो है सीरीज ऑफ मैचेस प्ले करे जाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, टूर्नामेंट कहते हैं। टूर्नामेंट किस लिए होता है, to decide a winner, talent showcase करने के लिए एक हेल्दी कॉम्पिटिशन को हम टूर्नामेंट कहते हैं, ठीक है। There are various importance of tournament. सबसे next, what is the importance of tournament?
okay, पहले क्या
Importance क्या होती है टूर्नामेंट की? First of all it leads to the development of sports. फिर क्या होता है, पब्लिसिटी होती है स्पोर्ट्स की, development of social qualities. Next क्या हुआ, development of national and international integration, यानी कि आपको पता है टूर्नामेंट्स कैसे होते हैं, जैसे ओलंपिक हो गया tournament, world cup, there are various tournaments, ठीक है। कुछ नेशनल लेवल के होते हैं, कुछ इंटरनेशनल लेवल के होते हैं। तो उससे क्या होता है, जब इंटरनेशनल लेवल के टूर्नामेंट्स होते हैं तो इंटरनेशनल इंटेग्रिटी डेवलप होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्या हो गया, सोर्स ऑफ रिक्रिएशन। ये एक बहुत ही बड़ा हमारा आप कह सकते हो टूर्नामेंट का इंपॉर्टेंस है, सोर्स ऑफ रिक्रिएशन। अब हम जब कोई भी मैच देखते हैं, कोई टूर्नामेंट देखते हैं, we feel so entertain and हम उससे एंगेज होते हैं, तो it is a source of recreation. Helpful in selection of players, ये भी होता है जब कोई टूर्नामेंट होता है एंड we some play, अगर किसी प्लेयर को देखा जाता है कि वो बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहा है तो उसका सिलेक्शन भी हो जाता है। तो यहाँ हमने four to five importance of tournament भी पढ़ ली है। अब मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is types of tournament. तो there is knockout tournament, then there is league tournament and जो होता है कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट। कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट क्या होता है, uh, ये जो होता है मिक्स हो जाता है नॉकआउट एंड लीग टूर्नामेंट का। इसके फोर पार्ट्स होते हैं, knockout cum knockout, league cum league, knockout cum league and league cum knockout, ठीक है। तो ये जो है इसके नोट्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया, so that you can read it. Knockout क्या होता है, इस टाइप के टूर्नामेंट में क्या होता है, अगर एक टीम एक बार डिफीट हो गई तो उसको एलिमिनेट कर दिया जाता है, ठीक है। लीग में क्या, उसको मतलब सेकंड अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, विनर is the winner, ठीक है। जो एक बार हार गया उसको निकाल दिया जाता है। ये हो गया हमारा नॉकआउट टूर्नामेंट, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा लीग टूर्नामेंट।
हमारा लीग इसमें क्या
टूर्नामेंट इसमें single league and double league दोनों होती है। Then it comes the combination tournament, जो दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके नोट्स प्रोवाइड कर दिए so that you can read it and fixtures and etcetera etcetera, ये सब हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको mcqs प्रैक्टिस कराऊंगी, ओके। तो with this guys now I am ending this video. तो शॉर्ट रिवीजन करा दिया मैंने आपको इस चैप्टर का, planning, objectives of planning, various committees, इनके टास्क, पोस्ट वर्क मैंने पेस्ट कर दिए हैं and the tournaments tournament, ठीक है।
types of tournament के
अब जो नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा रह गया वो हम एमसीक्यू वाली वीडियो में mcqs के थ्रू जो है उनको डिस्कस करेंगे। तो with this best of luck all my students. Description box को चेक कर लेना, class twelve physical education playlist, all the videos that I will be creating वो उसी प्लेलिस्ट में आएगी। And if you have any queries tell me down in the comment section. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम इस चैप्टर के mcqs डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है।
में हम इस
तो with this bye bye, take best of luck and मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।